आज हम लोग तेल को अलविदा बोलने वाले हैं, क्योंकि हम लोग बिना तेल के chakli, papad, चिप्स, कोरडे ये सब तलने वाले हैं। चलिए तलते हैं बिना तेल के ये सारी चीज़ें। तलने के लिए हम लोग लिए हैं ये चिप्स है आलू की, इसमें ही हम लोग chakli लिए हैं, ये चावल की chakli है। कोरडे लिए हैं, ये गेहूं की, गेहूं का kirodi है, बहुत ही आसानी से बन जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये चावल आटे के पापड़ हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, गैस में कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। इसमें गर्म करना ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो कढ़ाई को क्या करें, बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर ले। उसके बाद में इसमें ही ये नमक है, कम से कम एक प्लेट के करीब नमक है, आप ले इसे और इसे कढ़ाई में डालें। ये देखिए इस तरह से कढ़ाई में डालना है और इन्हें अच्छी तरह से चम्मच चलाते हुए हाई मीडियम गैस में कम से कम 10 से 12 मिनट क्या करना है, गर्म होने देना है हमारी किसको, नमक को। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है गरम करना, क्योंकि आपकी अगर नमक अच्छी तरह से गरम नहीं होगी तो आपकी जो chakli, chakli और चिप्स नहीं तली जाएगी। इसलिए क्या करें, नमक को अच्छी तरह से गरम कर ले। और तलने से पहले आप पहले चेक कर ले कि आपकी जो पापड़ है वो भून रहा है या नहीं, हम इसका मतलब है कि तल रहा है या नहीं। अगर ये तल रहा है इसका मतलब है आपकी जो नमक है वो अच्छी तरह से गर्म है। इसके बाद में आप कोई भी चीज़ें तल सकते हैं। हमारी जो नमक है वो अच्छी तरह से गर्म हो गया है। उसके बाद में इसमें ही ये चिप्स डालें और लगातार चम्मच चलाते जाए। ये देखिए इस तरह से आप इस तरह से झारा ले, झारे से क्या होगी, बहुत ही आसानी होगी। और इसमें से जो नमक है भुन ये करने के बाद में, तलने के बाद में उससे भी निकालने के लिए बहुत ही आसानी होती है। इसलिए क्या करें, इस तरह से आप झारा ले। अगर आपके पास में ये नहीं है तो आप सादा झारा भी ले सकते हैं। ये देखिए हमारे जो चिप्स है उसको कितनी अच्छी तरह से हम लोग तल रहे हैं, भून रहे हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये भून चुकी है, इन्हें निकाल ले। उसके बाद में बाकी के जो चिप्स हैं उन्हें भी इसी तरह से भून ले या तल ले। ये बिना तेल के हैं, जिसे तेल मतलब ऑयल बिल्कुल भी नहीं पसंद उनके लिए तो ये बेस्ट है। देखिए दूसरी चिप्स भी हम लोग कितनी अच्छी तरह से भून रहे हैं, ये बहुत ही आसानी से भून जाती है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से आप चिप्स को भून ले। उसके बाद में हम लोग इसमें डालेंगे ये पापड़ ले, पापड़ को भी इसी तरह से थोड़ा सा चम्मच चलाते हुए भून ले, बहुत ही आसानी से भून जाती है। ये देखिए हमारे जो पापड़ है कितनी कितनी अच्छी तरह से भून चुके हैं। इस तरह से आप भून ले, ये भूनना बहुत आसान है और खाने में तो चावल आटा की जो पापड़ है वो सबसे मतलब कि बहुत ही अच्छी लगती है, क्योंकि पहले क्या होता था इसी तरह से अंगार में भूनते थे। इसमें ही chakli डाले और chakli को भी इसी तरह से भून ले। देखिए इस तरह से हमारी जो chakli है कितनी अच्छी तरह से भून चुकी है। इसमें ही हम लोग ये गेहूं के कोरोडे डाले हैं, इन्हें भी डालें और अच्छी तरह से भून ले। देखिए इस तरह से हमारी जो सारी चीज़ें हैं वो तलकर हो गया है। और आप इसी नमक में जो पानी पूरी का पूरी रहता है ना, आजकल इंस्टेंट मिलती है, उसे भी आप भून सकते हैं। उस वो बहुत ही ज़्यादा फुली फुली, मतलब कि जैसे हम नॉर्मली तेल में तलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से बनती है। इसमें आप नड्डा तल सकते हैं और भी जो भी तलने की चीज़ें हैं वो आप इसमें बहुत ही आसानी से तल सकते हैं, भून सकते हैं। इस तरह से आप बिना तेल के पापड़, chakli, चिप्स और kirodi तल कर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ज़रूर इन्हें ट्राई करें क्योंकि तेल बहुत ही महंगा भी हो रहा है और यार हम कितना तेल खाएंगे, वैसे भी तेल बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। तो आप ये जो आइडिया है वो मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई हूँ। मैं होप करती हूँ कि आपको भी अच्छी लगेगी। प्लीज़ इसी तरह से तलिए, खाइए और हेल्दी रहिए, फिट रहिए। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार कमेंट करना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।